गाशमीर महाजनी बहुत अच्छी तरीके से जानती होंगे आप गाशमीर महाजनी को क्योंकि आदित्य के कारेक्टर से इमली शो में वो बहुत जादा फेमस हुए है और यही वज़ा है कि गाशमीर महाजनी अब हिंदी टीवी इंडेस्ट्री में अपनी एक अलग पहचान उन्होंने बना रखी है इससे पहले वो के हीरो हुआ करते थे लेकिन हिंदी टीवी इंडेस्ट्री में ने कोई नहीं जानता था इस तो ने हरे घर घर में उनको पहचान दिलाई है और लोग उन्हें अब आदित्य के कैरेक्टर से बहुत अथी अच्छी तरीके से जानते हैं आपको बता दें यहां पर गास्मीर महाजनी को आखिर ऐसी क्या जरूवत थी जो उन्होंने अच्छे खासे चलते हुए ट्यार पे वाले शो को कुट कर दिया बीच में ही सो आपको बता दें गास्मीर महाजनी अपने न्यू प्रोजेक्ट पर फोकस करना चाहते थे अ अभी तक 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 कुछ भी नहीं बोला है और जब तक कुछ कलियर हो नहीं चाहता है तब तक एक्टर्स केस्फी नहीं तोड़ते हैं सापको बता दें वह प्रोजेक्ट यहां तक कया से लगा जा रहे हैं वाली वुड में हो सकता उनको एंट्री हो रही हो या फिर वेव? स क्यों को ऐसा फैसला लेना पड़ा इसके अलावा बता दें आपको रूबीना देलेक और दृष्टी धामी को लेकर खबरे आ रही हैं जी हां कि वो उनके अपोजिट नजर आ सकते हैं तो बता दे भाई खबरों की माने तो खबर ऐसी ही आ रही है कि दृष्टी धामी और का ही आफर मिला है करश्मीर महाजणी को अगर ऐसा है तो फिर गाश्मीर महाजणी डेफिनेटली इन दोनों के अपोजिट नजरा आ सकते हैं इसका मतलब लट्रेंगल बेस्ट होने वाला है कुछ वेफ सीरीज में ऐसी सिर्फ खबरे आ रही है कोई आफिसली स्किल होगा सिर्फ क्यास लगा जा रहे हैं अपनी कमेंट्स के जरी अपनी राय जरूर बताना इस जोड़ी को देखने के लिए अपना ज्यादा एक्साइड़ है वीडियो कर अच्छा लगया हो तो लाइक शेयर कहना ना भूलना थैंक्यू फॉर वाचिंग